अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। तो जी यह हमारा है Spain में फ़र्स्ट डे और ये जो मैंने फ़र्स्ट वीडियो बनाई थी Spain से उसका सेकंड पार्ट है और हम लोग आए हैं रिसेप्शन पे क्योंकि बच्चों को बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी। सुबह पाँच बजे के उठे हम लोग निकले हुए हैं और कुछ ब्रेकफास्ट वगैरह भी ख़ास नहीं किया था, तो हम लोगों ने सोचा था रेस्ट करेंगे, पर बच्चे तंग कर रहे थे खाने के लिए, तो हम लोगों ने रिसेप्शन से किसी हलाल रेस्टोरेंट का पूछा है जो कि नज़दीक नहीं है, थोड़ा पैदल चल के जाना पड़ेगा और पैदल हम लोगों ने इसलिए चूज़ किया थोड़ा इलाका भी देखे। तो यहाँ पे सफाई का थोड़ा सा मसला है Spain में, शायद हम लोग switzerland से आए हैं, हालाँकि कह रही है मामा यहाँ पे क्लीनिंग नहीं है, स्मेल है, अदरवाइज़ लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत फ्रेंडली हैं। और खाने का ऑर्डर दे के मैं बच्चों से बात कर रही थी कि उन्हें यहाँ पे कैसा लग रहा है।
के बोलो ना, you love it?
I love it.
हाँ।
And the hotel is very beautiful. And there's, there's also a swimming pool inside.
तो जी खाना लेके हम लोग वापस होटल में ही आ, आ गए हैं क्योंकि वहाँ पे कोई ख़ास जगह नहीं थी बैठने की, बाहर बैठ रहे थे और हाला वहाँ पे बैठना नहीं चाह रही थी, कह रही थी मामा स्मेल आ रही है यहाँ से। तो और भी ज़्यादा कोई अच्छा रेस्टोरेंट ढूंढने का टाइम भी नहीं क्योंकि चार बज रहे हैं और बच्चों को भूख लग रही थी, तो हम लोगों ने बेटर समझा कि अभी यहीं से ले लेते हैं, तो कल अपना प्लान सारा ट्रिप जो है वो डिसाइड करेंगे। तो जी इन लोगों ने चिकन बर्गर लिए हैं और मैंने ये लिया था एक शवारमा टाइप कुछ, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगा, खाना कुछ ख़ास नहीं है बट स्टिल नो चॉइस। तो जी फाइव ओ क्लॉक से ऊपर टाइम हो गया, इवनिंग हो रही है और हम लोग इधर होटल के ये जो बैक यार्ड है यहाँ पे आए हैं और यहाँ पे जो है वो स्विमिंग पूल है क्योंकि बच्चे घर से आए थे लेके स्विमिंग कॉस्ट्यूम अपने, क्योंकि यहाँ पे Spain में काफ़ी सारे वाटर पार्क्स हैं। तो हम लोगों ने सोचा था कि हम बच्चों को वाटर पार्क लेके जाएंगे और ये लोग इंजॉय करेंगे, लेकिन इधर आके हमें रिसेप्शन से ही पता चला, हम लोगों ने कॉल की एक दो जगह पे कि वाटर पार्क सारे पिछले हफ्ते ही बंद हो चुके हैं क्योंकि सर्दी आ रही है, अक्टूबर में जो होता है वो बंद हो जाते हैं। तो बच्चे बड़े डिसअपॉइंटेड थे, स्पेशली हाला, कि हमने तो वाटर पार्क जाना था। तो ये सब लोग यहाँ पे अपने पापा को इंसिस्ट करके ले आए हैं कि हम लोग होटल का जो है स्विमिंग पूल यूज़ करेंगे और यहाँ पे स्पेंड हो रहा है जी फैमिली टाइम। और मैं देख रही थी कि बच्चे अपने पापा के साथ कितना इंजॉय कर रहे हैं। इसके पापा बहुत ख्याल करते हैं बच्चों का, फैमिली का, मेरा। जैसे कि उनको पता था कि वो पोलैंड हमारे साथ नहीं जा सके क्योंकि मेरा ट्रिप थ्री वीक्स का था, तो वो इतनी देर तक अपना बिज़नेस नहीं छोड़ सकते थे। तो हम लोग उन्हें कह रहे थे, मैं भी कह रही थी आपके बगैर मज़ा नहीं आएगा, हमारे साथ चलो, लेकिन वो नहीं जा पाए। लेकिन उन्हें एहसास था, तो जैसे ही हम लोग वापस आए उन्होंने खुद ही कहे बगैर ही Spain का ट्रिप हमारे साथ प्लान कर लिया कि मुझे फैमिली को भी टाइम देना है। तो वो बड़े अच्छे से मैनेज करते हैं, बैलेंस करते हैं फैमिली और बिज़नेस के दरमियान में। ये बहुत कम लोगों में ऐसी खसूसियत होती है, वो काफ़ी चीज़ों में ये बिल्कुल परफेक्ट हैं और यही इनकी बात बहुत अच्छी लगती है मुझे कि ये एहसास करते हैं, काम में हेल्प करते हैं और टाइम भी देते हैं। तो जी जितनी देर तक ये कर रहे हैं आप स्विमिंग, मैं आप लोगों को बैकयार्ड दिखाती हूँ इस होटल का। और ये देखें यहाँ पे गार्डन है चारों तरफ और आगे दरमियान में ये छोटा सा स्विमिंग पूल है, पर ये डीप है बच्चों के लिए, लेकिन हाला और इसके पापा स्विमिंग कर लेते हैं तो उनके लिए तो ठीक है, लेकिन मोहम्मद और अबरिश के लिए ये डीप है। और एक इनसाइड पिसिन है अंदर इंडोर जो कि बहुत डीप है, तो इसलिए हम लोगों ने वो चूज़ नहीं किया।
तो बाकी आप देख सकते हैं यहाँ सन में आके लोग बैठते हैं स्विमिंग के बाद और ये चेयर्स के ऊपर और लेटते हैं और यहाँ पे सनलाइट लेते हैं और साथ में बार है पिछली साइड पे गेस्ट के लिए, इनके जो गेस्ट होते हैं। और यहाँ पे भी एक छोटा सा गार्डन है चारों तरफ। और ये हमारा जो विंडोज़ लुक हैं, जो बैकयार्ड की तरफ रूम्स की विंडो आती हैं, ये होटल का बैक साइड का लुक है। और मैं अभी मोहम्मद को लेके ऊपर जाऊंगी क्योंकि सर्दी हो रही है, सिक्स ओ क्लॉक से सिक्स थर्टी होने वाले हैं और अबरिश को भी सर्दी लग रही है। तो जी रात हो गई है और हम कोई शॉपिंग मॉल ढूंढने के लिए निकले हैं और शॉपिंग मॉल यहाँ से दूर है, तो हम लोगों ने टैक्सी ली है, दस मिनट का रास्ता है। और हम लोग रूम में लाके कुछ खाने पीने की चीज़ें रखेंगे ताकि बच्चे तंग ना करें। तो यहाँ पे एक हमें मॉल मिला है और ये काफ़ी बड़ा है मॉल और स्पेनिश में नाम था, अभी आप लोगों ने देखा होगा। और जैसे ही मैंने कैमरा ओपन किया है, इस लेडी ने मुझे मना कर दिया रिकॉर्डिंग करने से, हालांकि मैं किसी का भी फेस नहीं दिखाती, मैं खुद ही अवॉइड करती हूँ, लेकिन स्टिल मैंने थोड़ा सा आप लोगों को दिखाने के लिए थोड़ा थोड़ा रिकॉर्ड किया, ज़्यादा नहीं किया मैंने। तो ये देखें यहाँ पे शैम्पू है, मैं शैम्पू लूँगी क्योंकि कोई भी लिक्विड इन्होंने लाने नहीं दिया वहाँ से स्विस से मुझे, तो मुझे शैम्पू चाहिए था और जो इन्होंने होटल वालों ने दिया हुआ है मुझे वो पसंद नहीं है। यहाँ पे डिफरेंट तरह के शैम्पू और कंडीशनर हैं और मैं कोई भी अभी ट्राई नया नहीं करना चाहती। यहाँ पे मैं हेड एंड शोल्डर्स लूँगी जो जो कि इसके पापा भी यूज़ कर ले और बच्चे भी यूज़ कर ले और मैं भी यूज़ कर लूँ। तो इसकी प्राइजेस भी आप देख सकते हैं, ये यूरो में प्राइजेस हैं, वन थर्टी यूरो और वन सेवेंटी यूरो, ये डिफरेंट प्राइजेस हैं इधर डिफरेंट शैम्पू की।
तो आप लोगों को मैं बता रही थी इसके पापा के बारे में कि वो बड़े अच्छे से बैलेंस करते हैं फैमिली के और साथ और काम के साथ भी, अपना बिज़नेस भी बड़े अच्छे से चलाते हैं और मेरा भी ख्याल करते हैं। तो मैं अक्सर देखती हूँ फ़ेसबुक पे पाकिस्तानी लड़कियों ने पोस्ट की होती है कि ऐसे मर्द सिर्फ नॉवेल्स में मिलते हैं। तो मैं उनसे यही कहूँगी ऐसे मर्द रियल में भी होते हैं, बस सबके लिए हर टाइम दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह सबके अच्छे नसीब करे। तो ऐसे लोग भी होते हैं दुनिया में, ऐसे मर्द भी होते हैं जो एहसास करते हैं। और यहाँ पे देखें, यहाँ पे छोटी छोटी क्वासों हैं पैकेट के अंदर, और मैं एक पैकेट क्वासों का लूँगी। और यहाँ पे केक हैं जो कि हम लोग लेंगे अबिश की बर्थडे के लिए यहीं से, क्योंकि ये बड़े अच्छे से डेकोरेट हैं, बड़े अच्छे से बने हुए हैं। एल्ज़ा वाला केक उसे अच्छा लग रहा है। और अभी मुझे यहाँ पे आके पता चला है पे करते वक्त कि यहाँ पे मेरे पास स्विस का वीज़ा कार्ड है, तो मुझे यहाँ पे सिग्नेचर भी करने होंगे। वो मुझे स्पेनिश में समझा रहा था। और हम लोगों को टैक्सी मिल गई है, थोड़े टाइम से मिली है, क्योंकि हम लोग फाइव पर्सन है तो हम लोगों को बड़ी टैक्सी चाहिए होती है, छोटी टैक्सी वाले हमें अलाउ नहीं करते फोर पर्सन वाली में। तो हम लोग जा रहे हैं जी अपने होटल की तरफ और इंतहाई थके हुए हैं। और आप लोगों से लूँगी मैं यहीं पे इजाज़त, क्योंकि अब मैं जाके सिर्फ सो जाऊँगी। और आप लोग भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।